हेलो दोस्तों, I am Abhishek, welcome to my YouTube channel The Ocean of Shiksha. तो अभी जो हम वीडियो discuss कर रहे हैं वो M_Laxmikanth का ट्वेंटी सेकेंड चैप्टर डिस्कशन हमारा चल रहा है। आज हमारा Lecture 8 रहने वाला है। आज की वीडियो में हम बजट के बारे में discuss करेंगे, यानी कि हमारे Parliament के अंदर जो बजट है और जो ग्रांट्स हैं Parliament के अंदर जो कुछ ग्रांट्स दिए जाते हैं उसके बारे में discuss करेंगे। आज की वीडियो में हम क्या-क्या discuss करेंगे, सबसे पहले जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस में बजट के रिगार्डिंग में बात रखी गई है उसको discuss करेंगे। फिर जो चार्जेस हैं एक्सपेंडिचर्स के बजट के अंदर के वो discuss करेंगे। फिर जो लिस्ट है चार्जेस एक्सपेंडिचर उसके बारे में discuss करेंगे आज हम। फिर हम discuss करेंगे किस किस स्टेज से होकर के जो हमारा बजट है वो पास होता है, या किस किस स्टेज में हम देखते हैं कि किस स्टेज से होकर के हमारा बजट गुजरता है उसके बारे में discuss करेंगे। फिर हम discuss करेंगे कि ग्रांट्स जो है हमारे Parliament के अंदर कितने टाइप से ग्रांट्स दिए जाते हैं। अगर हम बात करते हैं हमारे Parliament के अंदर तो टोटल छः तरीके के ग्रांट्स दिए जाते हैं, जैसे कि आपका सप्लीमेंट्री ग्रांट्स हो गया, एडिशनल ग्रांट हो गया, एक्सेस ग्रांट हो गया, वोट ऑफ क्रेडिट हो गया, फिर बात करते हैं एक्सपेंडिचरल ग्रांट हो गया, टोकन ग्रांट हो गया। इन सब के बारे में आज के वीडियो में हम discuss करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का डिस्कशन। सबसे पहले समझते हैं बजट के बारे में। तो देखिए, अगर हम अपने कॉन्स्टिट्यूशंस की बात करें तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस में कहीं पे भी बजट वर्ड मेंशन नहीं है। अगर आप बात करोगे हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस में तो वहाँ पे आपको कहीं पे भी बजट वर्ड देखने को नहीं मिलेगा, उसकी जगह पे देखने को मिलेगा एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। यानी कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस का जो आर्टिकल 112 है वो किससे डील करता है, बजट से। यानी कि अगर यहाँ पे जो बजट की बात की जा रही है तो वो वहाँ पे क्या मेंशन दे रखा है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इस फॉर्म में हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस के अंदर बजट को डिस्क्राइब किया गया, पूरा डिटेल में लिखा गया है। तो इसीलिए आपको बजट वर्ड देखने को नहीं मिलेगा हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस में। याद होगा आप लोगों को कि जो हमने लास्ट lecture discuss किया था उसमें हमने मनी बिल के रिगार्डिंग में बात किया था, मनी बिल। तो मनी बिल आर्टिकल 110 में देखने को मिलेगा, और जो हमारा बजट है यानी कि जो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो आपको देखने को मिलेगा आर्टिकल 112 में। तो इन दोनों आर्टिकल्स में कंफ्यूज मत होना। सीधी सी है, क्वेश्चन अगर आपसे पूछता है कि भाई जो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस के किस आर्टिकल में देखने को मिलता है, तो इसका आंसर होगा 112 आर्टिकल, यानी कि अनुच्छेद 112। और अगर मनी बिल के रिगार्डिंग में पूछता है तो मनी बिल होगा आपका आर्टिकल 110 के अंदर। फिर वहीं पे अगर बात करें तो जो बजट है हमारा स्टेटमेंट, या जो हम बजट की बात करते हैं तो वो जो गवर्नमेंट फाइनेंशियल ईयर है यानी कि 1 अप्रैल से लेकर के 13 मार्च तक। एग्जाम्पल से समझिए, मान लीजिए अभी जो हमारा 2014 सॉरी 2023 का बजट है वो कब पेश हुआ होगा, यानी कि जो बजट पेश हुआ है वो कब तक चलेगा, एक अप्रैल, एक अप्रैल 2023 से लेकर के 31 मार्च 2024 तक चलेगा। ये हमारा फाइनेंशियल ईयर है, यानी कि गवर्नमेंट का जो फाइनेंशियल ईयर है वो कब से कब तक चलता है, 1 अप्रैल से लेकर के 31 मार्च तक चलता है। वहीं पे अगर हम बजट की बात करते हैं तो बजट के अंदर कुछ चीज़ें शामिल की गई हैं, जैसे कि आपका वेज और means to raise the revenue, यानी कि जो भी हम बात करते हैं जिसे हम वेज का मतलब है यहाँ पे एक तरीके से कह सकते हैं कि आप राजस्व, या फिर बात करते हैं मीन्स का मतलब होता है एक तरीके से पूंजीगत जो भी प्राप्तियां होती हैं, जो भी रेवेन्यूज हमें मिलते हैं उसके बारे में। फिर किस तरीके से अपने एक्सपेंडिचर्स को बढ़ाया जाए ये आपको देखने को मिलेगा। फिर detail to actual receipt and expenditure of closing financial year and reason for any defect और सरप्लस इन that year, यानी कि इसका मतलब अगर हम बात करें तो इसमें जो हम बात करते हैं जैसे कि जो भी हमारा हमारा सरप्लस ईयर्स होता है, यानी कि जो समापन वित्त का कार वित्तीय वर्ष होता है, यानी कि जब हमारा साल खत्म होने को आता है तो जो भी हमारा वास्तविक जो भी हमें रेवेन्यू मिले हैं या जो भी हमें एक्चुअल रिसिप्ट मिला है या जो हमने खर्च किया है उसे हर साल की यानी कि वर्ष की किस घाटे या अधिवेशन के कारण हुआ, ये सारी डिटेल्स इसमें आपको देखने को मिलेगा। फिर वहीं पे बात करते हैं जो अगला पॉइंट है, जैसे कि जो हमारा इकोनॉमिक और जो फाइनेंस, फाइनेंशियल पॉलिसी है आने वाले सालों में क्या रहने वाला है ये आपको देखने को मिलेगा, किसके रिगार्डिंग में, टैक्सेशन के रिगार्डिंग में। फिर प्रोस्पेक्टिव्स ऑफ रेवेन्यू, यानी कि जो राजस्व की जो संभावनाएं हैं उसके फॉर्म में देखने को मिलेगा, यानी कि, कि फिर देखने को मिलेगा कि किस प्रोग्राम्स में खर्च किया जाना है, कितना खर्च किया जाएगा। फिर इंट्रोड्यूस किया जाता है नए स्कीम्स और नए प्रोजेक्ट, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगा किसके अंदर, बजट्स के अंदर देखने को मिलेगा। फिर बात करते हैं कि जो हमारा अगला topic है चार्जेस एक्सपेंडिचर्स, जिसे हम हिंदी में कहते हैं प्रभारित व्यय, जिसमें अगर हम बात करते हैं जो बजट है वो आपको दो टाइप्स के देखने को मिलेंगे, यानी कि बजट के अंदर आपको दो तरीके के एक्सपेंडिचर्स देखने को मिलेगा। पहला है आपका एक्सपेंडिचर इन चार्ज, यानी कि expenditure charge upon the consolidated fund of India, और दूसरा देखने को मिलेगा expenditure made for from the consolidated fund of India. अब इसका मतलब समझिए, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि जब हम बजट की बात करते हैं तो बजट के अंदर आपको दो तरीके के एक्सपेंडिचर्स देखने को मिलेगा। पहला है आपका चार्ज, यानी कि एक्सपेंडिचर जो है वो चार्ज के फॉर्म में, और दूसरा देखने को मिलेगा आपके मेड के फॉर्म में।
यानी कि जो हमारे जो हमारा बजट है उसमें क्या देखने को मिलेगा, भारत की जो एक निश्चित निधि पर भार यानी कि भारतीय व्यय और भारतीय की जो संचित निधि है कि उसका किया गया व्यय यानी कि जो खर्च किया गया है उस पर देखने को मिले। अगर हम बात करते हैं चार्ज एक्सपेंडिचर्स की, तो ये क्या होता है, नॉन वोटेबल होता है, यानी कि ये क्या होता है हमारा, एक गैर मतदान के योग होता है। इसे सिर्फ Parliament के अंदर discuss किया जाता है, इस पर किसी भी तरीके का आपको वोट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन वहीं पे अगर हम बात करते हैं जो हमारा मेड एक्सपेंडिचर्स है वो क्या होता है, उसमें Parliament में आपको क्या देखने को मिलेगा, वोट देखने को मिलेगा, यानी कि संसद के द्वारा इसमें क्या किया जाता है, मतदान भी दिया जाता है, यानी कि Parliament के अंदर इस पे क्या किया जाता है, वोट किया जाता है। अब जैसे कि यहाँ पे हम बात करते हैं जो लिस्ट है किसका, हमारा चार्ज ऑफ एक्सपेंडिचर, उसमें क्या क्या आता है, जो भी सैलरी है, अलाउंसेस है जो प्रेसिडेंट को दिए जाता है, यानी कि प्रेसिडेंट को दिए जाते हैं, chairman of deputy chairman of Rajya Sabha, speaker and deputy speaker of Lok Sabha, supreme court के जज, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जिसे हम कैग भी कहते हैं, chairman and member of UPSC. इसमें फिर आपको पेंशन्स भी देखने को मिलेगा, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के जज, कैग और सुप्रीम यानी कि UPSC के जो मेंबर्स होते हैं उनके। फिर जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस किए जाते हैं, जो भी प्रशासनिक खर्च किए जाते हैं, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट का हो गया, कैग का हो गया, UPSC का हो गया, ये भी आपको किसके अंदर देखने को मिलेगा, लिस्टेड ऑफ चार्ज एक्सपेंडिचर्स के अंदर ही देखने को मिलेगा। फिर बात करते हैं जो भी डिबेट चार्जेस होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के के वो भी आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा, इसमें इंक्लूडिंग आपका जो भी इंटरेस्ट रहता है वो देखने को मिलेगा। फिर बात करते हैं any sum required to justify a judgement of the court और ट्राइबल, यानी कि जो भी कोर्ट्स के द्वारा जो जजमेंट्स दिए जाते हैं या ट्राइबल्स के लिए, उसमें बात करते हैं जो भी धन राशि है, यानी कि आप ये समझिए इसमें जो भी जजमेंट दिए जाते हैं कोर्ट्स के लिए, उसके फैसले को लागू करने के लिए, पूरा करने के लिए क्या है, जो फंड दिए जाते हैं, जो एक्सपेंडिचर्स किए जाते हैं, वो किसके अंदर दिए, किसके तहत किए जाते हैं, जो चार्ज एक्सपेंडिचर है उसके तहत आपको देखने को मिलेगा। फिर बात करते हैं एनी एक्सपेंडिचर, वो सारे एक्सपेंडिचर जो कि पार्ल-, Parliament के द्वारा क्या किया जाता है, डिक्लेयर किया जाता है। तो ये सारी चीजें आपको किसके अंदर देखने को मिलेगा, लिस्ट ऑफ चार्ज एक्सपेंडिचर्स के अंदर देखने को मिलेगा। दूसरा आता है हमारा स्टेजेस इन इन यानी कि इनैक्टमेंट ऑफ बजट। इसमें क्या होता है कि जो बजट की जो अधिनियम है वो किस किस स्टेज से होकर के गुजरता है उसके बारे में discuss करते हैं। तो जो हमारा बजट है वो presentations of budget, general discussion, surety यानी कि scrutiny by departmental committees, voting on demands for grants, फिर बात करते हैं, इसके अंदर आपको तीन मोशंस देखने को मिलेगा, policy cut motions, economic cut motions और टोकन कट मोशंस। तो इस यानी कि इतने स्टेज से होकर के हमारा बजट गुजरता है। सबसे पहले बात करते हैं प्रेजेंटेशन ऑफ बजट, यानी कि अगर हम बात करते हैं, जिसे हम बात अगर हिंदी में कहें तो इसका मतलब होता है कि बजट को प्रस्तुत करना, यानी कि दूसरों के सामने बजट को प्रेजेंट करना। तो जो बजट प्रेजेंट करने का काम है वो हमारी कंट्री के फाइनेंस मिनिस्टर्स के द्वारा किया जाता है। कहाँ पे? लोकसभा के अंदर। यानी कि लोकसभा के अंदर जो भी हमारे फाइनेंस मिनिस्टर होंगे वो क्या करेंगे, बजट पे स्पीच देंगे और जैसे ही बजट लोकसभा में ख़त्म हो जाएगा तो इस बजट को राज्यसभा में भेजा जाएगा, सिर्फ डिस्कस करने के लिए, ना कि वोट करने के लिए। तो यहाँ पे आपको क्या है कि देखिए बजट के रिगार्डिंग में क्या है या मनी बिल के रिगार्डिंग में क्या है, आपको लोकसभा के पास थोड़ी ज़्यादा पावर देखने को मिलेगी कंपेयर टू राज्यसभा। राज्यसभा के पास मनी बिल के रिगार्डिंग में या बजट के रिगार्डिंग में क्या है, थोड़ी सी लिमिटेशंस पावर देखने को मिलती है। तो जैसे ही लोकसभा के अंदर फाइनेंस मिनिस्टर स्पीच के फॉर्म में जब बजट प्रेजेंट करते हैं मिनिस्टर, अदर मिनिस्टर के सामने, तो उसके बाद क्या होता है, यही जो बजट है वो कहाँ चला जाता है, राज्यसभा के पास भेज दिया जाता है, लेकिन सिर्फ डिस्कस करने के लिए, ना कि उस पर वोट करने के लिए। तो ये है हमारा प्रेजेंटेशन ऑफ बजट। अब बात करते हैं जनरल डिस्कशंस क्या होता है। अगर हम बात करते हैं जनरल डिस्कशंस के बारे में, तो ये जो हमारे जनरल डिस्कशंस है वो जनरली कुछ दिनों बाद स्टार्ट हो जाता है जब प्रेजेंटेशंस बजट का रख दिया जाता है। यानी कि जब लोकसभा के अंदर प्रेजेंटेशंस पेश किया जाता है तो उसके तीन से चार दिन के बाद क्या है, इस पर जनरली डिस्कशंस किए जाते हैं कि इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं वो पूछे जाते हैं। इसमें किसी भी तरीके का कोई कट मोशंस नहीं लाया जाता है और इसमें किसी भी तरीके का आपको बजट पे वोट देखने को नहीं मिलेगा, इस पर सिर्फ डिस्कस किया जाता है। अगला जो स्टेप, जो हमारा स्टेज आता है वो आता है हमारा सीरियनिटी बाय डिपार्टमेंटल कमिटीज, जिसको हम हिंदी में कहें तो विभागीय समिति द्वारा जांच। यानी कि अगर बात करते हैं सीरियनिटी का मतलब होता है एक तरीके से क्या करना, जांच करना। क्या करना, जांच, जांच करना। तो जो भी कमिटीज है, डिपार्टमेंटल कमिटीज है, उसके द्वारा क्या है, फिर जनरल डिस्कशंस के बाद जो हमारा बजट है दोनों हाउसेस में, चाहे हम लोकसभा की बात कर ले या राज्यसभा की बात कर ले, तीन से चार वीक तक क्या चलता है, उस पर जांच चलता है। यानी कि उस कमेटी की क्या रहती है, उस पर जांच चलती रहती है। इसी ड्यूरेशंस में क्या है, यानी कि जो हमारे 24 डिपार्टमेंट स्टैंडिंग कमिटीज है Parliament के अंदर, वो एग्जामाइन करती है, जांचती है जो भी हमारे बजट्स के अंदर है डिटेल्स में, या जो भी डिमांड्स हैं जो ग्रांट्स के लिए है, या जो फिर बात करते हैं इस पर जो मिनिस्टर्स हैं वो प्रिपेयर करते हैं फिर एक रिपोर्ट को, क्या करते हैं, एक रिपोर्ट को प्रिपेयर करते हैं और वो सबमिट करते हैं कहाँ पे, हाउसेस के लिए फॉर द कंसिडरेशन, यानी कंसिडरेशन के लिए फिर से जो रिपोर्ट है फिर से विचार करने के लिए वो क्या करते हैं, उसको प्रेजेंट करते हैं। ये आपको देखने को मिलेगा किसमें, स्क्रूटिनी बाय डिपार्टमेंटल कमिटीज के अंदर। फिर उसके बाद आता है जो नेक्स्ट स्टेप आता है, स्टेज आता है हमारा, वो आता है voting on demand for grants, यानी कि जो भी ग्रांट्स की जो डिमांड्स होती है उस पर क्या किया जाता है, वोट्स किए जाते हैं, यानी कि उस पर मतदान होता है। जैसे कि बात करते हैं जो भी हमारी ग्रांट्स हैं, कि जो मांगे हैं, डिमांड्स है, वो लोकसभा के समक्ष में क्या है, जो मिनिस्टर वाइज है, इसको क्या करते हैं, इन फ्रंट लोकसभा में रखते हैं। फिर जो भी हमारी डिमांड्स होते हैं उसको ग्रांट्स बनाए जाते हैं एक एक करके, फिर उस पर वोट वोट किए जाते हैं। जो हम जनरल बजट है उसमें बात करते हैं, जनरल बजट में 109 डिमांड्स प्लस जो हमारा Railway डिमांड्स है उसमें आपको 32 डिमांड्स देखने को मिले। हर एक डिमांड्स के लिए क्या है, अलग अलग वोटिंग किए जाते हैं। तो ये आपको वोटिंग के फॉर्म में देखने को मिलेगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं जब हमारा बजट discuss हो जाता है डिटेल्स में, उसके बाद वोट और मोशन से पहले इसमें क्या जो डिमांड्स है उसको रिड्यूस करने के लिए तीन तरीके के स्टेप्स उठाए जाते हैं। पहला होता है आपका पॉलिसी कट मोशन, दूसरा होता है आपका इकोनॉमिक कट मोशन और तीसरा होता है टोकन कट मोशन। अब समझते हैं पॉलिसी कट मोशंस क्या होता है। अगर हम पॉलिसी कट मोशंस की बात करते हैं तो जो भी हमारी मांग्स हैं, यानी कि जो भी हमारी डिमांड्स हैं, उसमें क्या है, मांग में जो भी डिसप्रूवल की बात करते हैं, जो भी पॉलि-, डिसप्रूवल पॉलिसीज हैं उसको क्या करना है, जो भी हमारे बात करते हैं अनिहित जो भी नीतियां हैं या असु-, जो अस्वीकृत की बात करते हैं, जो प्रतिनिधित्व उसको क्या करता है, उसको प्रतिनिधित्व करने का काम करता है, उसको रिप्रेजेंट करने का काम करता है। राज्य का जो कहना होता है वो ये होता है कि मांग की जो राशि है उसको क्या किया जाए, घटा करके, यानी कि रिड्यूस करके घटा करके एक रुपए किया जाए। ये मतलब आपको कट मोशंस के अंदर देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर हम इकोनॉमिक मोशंस की बात करते हैं, इकोनॉमिक कट मोशंस की, तो इसमें डिमांड किए जाते हैं रिड्यूस जो भी इस स्पेसिफिक स्पेसिफिकाइड यानी कि स्पेसिफाइड जो अमाउंट्स होते हैं, यानी कि बात करते हैं इकोनॉमिक्स कट मोशंस में है वो स्पेसिफाइड जो अमाउंट है उसको रिड्यूस करने की बात, रिड्यूस करने की डिमांड की जाती है, रखी जाती है। Token cut token cut motions की बात करते हैं तो ये एक जैसे कि बात करते हैं एक शिकायत का ये क्या करता है, प्रतिनिधित्व करता है। फिर जिसमें कि राज्य का कहना होता है कि राशि में सौ रुपये की कटौती की जाए। यहाँ पे आप इसको बस याद रखने के लिए समझ सकते हैं, बस इतना समझिए कि जो पॉलिसी कट मोशन है इसमें क्या है, जो भी पॉलिसीज होती है उसके रिगार्डिंग में, यानी कि वो पॉलिसी जिसको स्वीकार नहीं किया जा सकता, अंडरलाइन जो डिमांड्स होते हैं पॉलिसी की उसको रिप्रेजेंट करता है। इसमें डिमांड यानी कि जो भी इस यानी कि स्पेसिफाइड जो अमाउंट्स हैं उसको रिड्यूस करने की डिमांड की जाती है। और जो तीसरा होता है हमारा टोकन कट मोशन, ये किसकी, किसको रिप्रेजेंट करता है, जो हमारा ग्रीवेंस है यानी कि जो शिकायतें हैं उसको रिप्रेजेंट करने का काम करता है।
फिर आता है हमारा आगे के जो अगर पॉइंट्स है वो देख लीजिए। मान लीजिए कि जब लोकसभा के अंदर या मान लीजिए हाउस के अंदर जब कट मोशंस क्या हो जाता है, जो हमारा कट मोशंस है वो पास हो जाता है, तो उसमें क्या होता है कि लैक ऑफ जो मेजोरिटी गवर्नमेंट है, यानी कि ये समझिए कि जो पासिंग है हमारा जब कट मोशंस पास हो जाता है वो क्या दर्शाता है, लोकसभा में जो गवर्नमेंट की जो मेजोरिटी है वो क्या है, कमी है, जिसके वजह से क्या है गवर्नमेंट को रिजिग्नेशन भी देना पड़ सकता है, यानी कि सरकार को इस्तीफा देना पड़ सकता है। 26 दिन का अलाउ किया जाता है, यानी कि 26 का अलाउ किया जाता है जो भी हमारा डिस्कस, सॉरी जो बजट है उस पर डिस्कस के लिए। और जैसे ही लास्ट डे आता है तो वैसे ही उस पर क्या होती है, जो हमारा बजट है उस पर वोटिंग होना शुरू हो जाती है, चाहे उस पर डिस्कस हुआ हो या ना हुआ हो। तो इसे हम कहते हैं ग्लोटाइन, यानी कि जिसे हम क्या कहते हैं ग्लोटिन भी कहते हैं इसे। इन शॉर्ट समझिए, जो हमारा बजट है उस पर चर्चा और वोट करने के लिए 26 दिन दिए जाते हैं, अलाउ किए जाते हैं। लेकिन जो हाँ लास्ट डे होता है उस पर सभी मांगों पर क्या जो भी डिमांड्स है उस पर वोट दी किए कर, यानी कि वोट किया जाता है, चाहे वो डिस्कस हो या ना हो। और उसे किस नाम से कहा गया, उसे ग्लोटीन के नाम से हम कहते हैं। फिर आगे जो अगला जो पॉइंट हमारा जो पासिंग ऑफ अप्रोप्रिएशंस बिल है, जिसे हम हिंदी में बात करें तो विनियोग विधायक का पारित होना कहते हैं। इसमें बात करते हैं जो लोकसभा यानी कि एन अप्रोप्रिएट बिल है जो पास होते हैं वे सिचुएशंस होते हैं जैसे विड्रॉल फ्रॉम कंसोलिडेटेड फंड से ऑफ इंडिया, जिसमें अलाउ किए जाते हैं जो भी रिक्वायर्ड होती है, जैसे कि meet the grants vote by the Lok Sabha and expenditures charges on C F I. C F I का मतलब है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। इसका मतलब ये है कि जो लोकसभा के द्वारा जो भी मतदान वोट किए जाते हैं या जो हम बात करते हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पर लगाए गए जो भी एक्सपेंडिचर्स हैं को पूरा करने के लिए जो भी आवश्यक है, जितनी भी जो मनी की जो रिक्वायरमेंट होती है के लिए भारत में जो भी हमारा कंसोलिडेटेड फंड है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है, कि जो मंजूरी देने के लिए क्या है हमारा एक आ, बात करते हैं जो पासिंग अप्रोप्रिएट बिल पास किया जाता है। फिर बात करते हैं जो ग्रांट ग्रांट्स है can not be withdrawal without assist of the president. इसका मतलब होता है friends president president on the appropriate bill. इसका मतलब ये है कि जो भी ग्रांट्स है वो बिना प्रेसिडेंट की अनुमति के उसको विड्रॉल नहीं किया जा सकता। यानी कि जो हमारा अप्रोप्रिएशन बिल है वो बिना राष्ट्रपति के परमिशंस के असिस्ट मंजूरी के बगैर उसे विड्रॉल नहीं किया जा सकता है। इसमें कुछ समय लगता है, लेकिन लोकसभा के पास इस बीच में क्या है इतनी शक्ति दी गई है कि जैसे कि इसके जैसे बात करते हैं लेखा लोकसभा के पास इतनी पावर से दिए गए हैं, दिया गया है कि जिसमें अगर हम बात करें कि पास होने से पहले जो भी जनरल डिस्कशंस होते हैं पूरे ओवर, यानी कि जो भी जनरल डिस्कशंस होता है इसके लेखानुदान जिसे हम कहते हैं, फिर सामान्य जैसे चर्चा समाप्त होने के बाद भी पारित किया जा सकता है और दो महीने के खर्च का प्रावधान भी इसमें आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद बात करते हैं जो passing of financing finance bill है, इसकी बात करते हैं जो प्रपोजल है वो गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है for levy of new taxes, यानी कि जो भी नए टैक्सेस लगाए जाते हैं, modifications of existing taxes structure, या बात करते हैं continuance of the existing tax यानी कि tax structure beyond the period approved by the parliament are submitted to the parliament through this bill. इसका मतलब ये है, अब जैसे देखिए इसका मतलब ये था कि जो भी नए टैक्स लगाना है या कोई भी टैक्स में मॉडिफिकेशंस करना है, नए स्ट्रक्चर्स बनाना है, इसके रिगार्डिंग में क्या है, Parliament के अं-, अंदर में संसद में बिल प्रस्तुत किया जाता है। फिर यहाँ पे एक चीज़ और ये देखिएगा, जो भी सब्जेक्टेड है all conditions as a money bill, जो भी मनी बिल से रिलेटेड जो भी कंडीशंस हैं उसके बारे में। फिर बात करते हैं प्रेसिडेंट के पास असिस्ट रहता है, यानी कि प्रेसिडेंट इसे 75 डेज के अंदर अंदर क्या करता है, इससे प्रेसिडेंट को इसमें अपनी सहमति देनी पड़ती है। जो भी हमारा फाइनेंस एक्ट लेगिस्लाइज है, अगर बात करते हैं लीगल, जो हमारा लीगलाइज है, इनकम साइड्स हैं, जो बजट्स के अंदर है, कंप्लीट ऑफ द प्रोसेस है, वो इनमें यानी कि इनमें इनएक्टमेंट ऑफ जो बजट है, यानी कि ये समझिए जो भी हमारा वित्त अधिनियम बजट है कि आय के पक्ष में को जो वैधता बनाता है, जो बजट के अधिनियम की प्रक्रिया को ये क्या करता है, पूरा करने का काम करता है। सबसे पहले ये क्या करता है, बजट को एक लीगलाइज बनाने का काम करता है। उसके बाद जो हमारा बजट है उसको यहाँ पे क्या होता है, जो भी बजट है उसकी प्रक्रिया क्या होती है यहाँ पे पूरी हो जाती है। अब बात करते हैं, यहाँ पे आपको हिंदी में देखने को मिल जाएगा ये सारे पॉइंट्स हिंदी में, हिंदी मीडियम स्टूडेंट के लिए। फिर बात करते हैं किसके कितने टाइप्स के ग्रांट्स देखने को मिलता है हमें Parliament के अंदर। अगर हम ग्रांट्स की बात करें तो हमारे कॉन्स्टिट्यू सॉरी हमारे Parliament के अंदर आपको छह तरीके के ग्रांट्स देखने को मिलेगा। यानी कि बजट के अलावा अगर बात करते हैं तो जिसमें हम बात करते हैं ऑर्डिनरी एस्टिमेट्स, जो भी इनकम है या उसके जो खर्च हैं, उसमें हमें छह तरीके के अदर ग्रांट्स आपको देखने को मिलेगा, जो कि Parliament के अंडर में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और स्पेशल सरकमटेंस के फॉर्म में आपको देखने को मिलता है। जैसे कि हम बात करते हैं सप्लीमेंट्री ग्रांट्स, जिसे हम अनुपूरक अनुदान भी कहते हैं, additional grant, excess grant, vote of credit, expectational grant और टोकन ग्रांट। ये छह तरीके के ग्रांट आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम बात करते हैं किसके बारे में, जो हमारा सप्लीमेंट्री ग्रांट होता है। सप्लीमेंट्री ग्रांट के बारे में अगर हम बता दे बात करें तो ये तब लाया जाता है जब किसी भी स्पेसिफिक टास्क को पूरा करने के लिए, यानी कि किसी भी विशिष्ट कार्य को के लिए बजट में संसद के द्वारा क्या है अधिकृत राशि पर्याप्त अपर्याप्त पाई जाती है। यानी कि जो हमारा सप्लीमेंट ग्रांट होता है वो तब लाया जाता है जब Parliament के अंदर जो बजट है, बजट में किसी भी स्पेसिफिक टास्क को क्या करना हो, पूरा करना हो, जो भी आ, बात कर जो भी संसद के द्वारा जो भी अधिकृत राशि है उसमें क्या हो वो अपर्याप्त पाई जाती है, तब उसको पूरा करने के लिए क्या है सप्लीमेंट्री ग्रांट्स दिया जाता है। फिर बात करते हैं हमारा एडिशनल ग्रांट। एडिशनल ग्रांट का मतलब ये है कि ये उस टाइम पे इसकी ज़रूरत पड़ती है जब कोई भी जो एक्सपेंडिचर है, यानी कि कोई भी न्यू सर्विसेज है या किसी टास्क को प्रोवाइड कराने के लिए जो बजट में नहीं है, तो उसको पूरा करने के लिए क्या है हमें एडिशनल जो Parliament के द्वारा क्या है असिस्ट एडिशनल ग्रांट दिया जाता है। फिर बात करते हैं एक्सेस ग्रांट। एक्सेस ग्रांट का मतलब है कि किसी कार्य को पूरा करने के लिए, किसी भी टास्क को कंप्लीट करने के लिए जो ग्रांट्स दिए जाते हैं Parliament को, उसको हम कहते हैं एक्सेस ग्रांट। इसमें जो वोट किए जाते हैं वो लोकसभा के द्वारा, और कब, जब फाइनेंशियल ईयर खत्म हो जाता है तब। फिर बात करते हैं जो हमारा वोट ऑफ क्रेडिट है। इसमें एक पॉइंट और याद रखिएगा, जब फाइनेंशियल ईयर क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है, तब लोकसभा में वोट के द्वारा क्या है जो भी हमारा एक्सेस ग्रांट है टास्क को पूरा करने के लिए वो दिया जाता है। फिर जैसे कि इसमें ये भी याद रखिएगा कि जो लोक लेखा समिति है हमारा, यानी कि पब्लिक अकाउंट कमेटी है Parliament के अंदर, वो लोकसभा के द्वारा क्या किया जाता है, मतदान उसी के द्वारा किया जाता है। फिर वोट ऑफ क्रेडिट की बात करते हैं तो ये किसी कार्य के लिए क्या है, जो भी बात करते हैं अनएक्सपेक्टेड जो एक्सपेंडिचर्स है, यानी कि अप्रत्याशित जो व्यय है उसको पूरा करने के लिए Parliament के द्वारा क्या है सरकार को दिया गया एक खाली चेक होता है, जिसके लिए वो कार्य बात करते हैं, जिसके लिए वो जो भी मैग्नीट्यूड्स ऑफ जो टास्क है इनडेफिनिट कैरेक्टर्स, यानी कि जिसमें कि हम बात करते हैं, अरे जिसमें कि बात करते हैं कि जो भी सटीक अनुमान लगाना क्या हो जाता है, मुश्किल हो जाता है। तो उस टाइम पे क्या है, जैसे कि जिसके लिए क्या है कार्य क्या हो, या तो एक काफ़ी ज़्यादा भाई यानी कि भया पता हो या अनिश्चित हो, तो उस कंडीशन में क्या है वोट ऑफ क्रेडिट दिया जाता है। फिर बात करते हैं एक्सपेंड, यानी कि जो हमारा नेक्स्ट है एक्सपेक्टेशनल ग्रांट्स, तो ये किसी भी उद्देश्य के लिए दिया जाता है, यानी कि किसी भी स्पेशल पर्पस के लिए दिया जाता है जो बजट में जो बजट के अंदर मेंशन नहीं रहता है, या बात करते हैं जो बजट में प्रदान की गई सेवा या कार्य से संबंधित वो नहीं रहता है। फिर उसके बाद आता है हमारा last token credit. Token credit का मतलब है, यानी कि ये समझिए इसका यूज़ तब किया जाता है, यानी कि जो हमारा री अप्रोप्रिएट मनीज होती है to new service from a service the grant was originally made for in budget by the passing grants of.
रुपीज़ वन, यानी कि एक रुपए का जो अनुदान है वो तब पारित करके, यानी कि एक रुपए का जो अनुदान है पारित करके मूल रूप से बजट में जिस आ, जिस सेवा के लिए अनुदान किया जाता है उसमें से एक नई सेवा के लिए धन को पुनः से क्या किया जाता है, फिर से विनियोग करने के लिए उपयोग किया जाता है, तब हमें वहाँ पे टोकन ग्रांट देखने को मिलता। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का डिस्कस, जिसमें हमने बजट के बारे में डिस्कस किया, जो अलग-अलग काइंड्स के ग्रांट्स देखने को मिलता है हमारे Parliament के अंदर, उसको डिस्कस किया। तो मुझे उम्मीद है कि आज जो भी हमने Lecture 8 में डिस्कस किया वो आपको प्रॉपरली समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे के टॉपिक्स को कंटिन्यू करेंगे। तो यदि वीडियो पसंद आ रही है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं एंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching friends, take care, जय हिंद।